नमश्कार, महिलाओं में बालों का गिरना एक आम समस्या है तो female hair loss जो कि बहुत कॉमन हो चुका है अभी क्या इससे baldness हो सकती है? क्या है इसके कारण और इसके इलाज? आज हम इसके बारे में बात करेंगे female hair loss जिसको हम female pattern hair loss भी कहते हैं जब hair loss की बात आती है पुरुषों में एक baldness बहुत ही common होती है और चुकि पुरुषों का जो pattern होता है hair loss का जिसे male pattern hair loss कहा जाता है उसमें आगे से बाल जाते हैं और आगे से बाल जाने के कारण हम उसे जल्दी से डाइग्नोस कर पाते हैं लेकिन महिलाओं में जो pattern है hair loss का उसमें anterior hairline या आगे के जो बाल हैं वो intact रहते हैं इसे कहते हैं female pattern hair loss female pattern hair loss चुकि anterior hairline intact रहती है बालों का गिरना शुरू होता है central part of the scalp से mid scalp से यह सामाननित है यह देखा गया है कि जो महिलाओं में hair loss की age होती है वो हो यह तो शुरू में start हो जाती है जिसे बोलते है post pubertal 20 साल के आसपास की उम्र जब महिलाओं में period शुरू होते है menstrual bleeding यदि axis हो रही है तो बहुत सारे deficiency body में हो जाती है जिसमें मुख्य कारण हो जाता है iron की deficiency तो एक तो age है 20 साल के आसपास 15 से 20 साल की उम्र में महिलाओं के बाल तेजी से गिरना चालो हो जाते है या फिर दूसरा एक और कारण बन जाता है menopause के आसपास जिसे बोलते है pre-menopausal तो 40 साल के उम्र के बाद में फिर से महिलाओं के बालों का गिरना तेजी से बढ़ सकता है या कहा जाता है कि 50% of the woman at the age of 50 they suffer from the hair loss महिलाओं में जो बाल गिरते हैं उसे हम classify कर सकते हैं female pattern hair loss को Ludwig classification से इसकी 3 grading कही जाती है तो grade 1 में जो hair loss शुरू होता है वो central part से शुरू होता है और widening हो जाती है जो हमारी part width है parting line जो है वो धीरे धीरे चोड़ी होने लगती है तो इसे बोलते हैं grade 1 grade 2 में crown में hair loss बहुत बढ़ जाता है parting width और बढ़ जाती है और grade 3 जो की सबसे advanced pattern of hair loss है उसमें ये जो central part है ये करीब-करीब bald हो जाता है लेकिन आपने देखा होगा महिलाएं कभी इतनी bald दिखती नहीं उसका कारण ये है कि even in advanced grade of hair loss महिलाओं में ये वाले बाल जो आगे के intact होते हैं जब इन्हें वो पीछे ले जाती है तो एकदम से baldness नजर नहीं आती तो मैंने बताया कि लुडविक classification में 3 grade होती है और grade 3 is the advanced pattern of hair loss एक और pattern होता है महिलाओं में hair loss का जिसे बोलते हैं Christmas tree pattern जब parting width चोड़ी होने लगती है तो हमारा जो scalp होता है वो Christmas tree के pattern में हमें scalp दिखने लगता है इसे Olsen ने describe किया था तो ये Olsen classification है एक और होता है जिसमें पुरुशों की तरह fronto temporal recession हो जाता है जिसे Hamilton type कहते हैं तो ये कुछ types है female pattern hair loss के जब शुरू में महिलाओं के बाल गिरने शुरू होते हैं तो तेजी से shedding होती है shedding मतलब बाल बहुत तेजी से गिरते हैं लेकिन बाद में यह stabilize हो जाता है बाल गिरते नजर नहीं आते लेकिन thyning होती जाती है और इसका कारण होता है कि जो बाल है वो terminal बाल बचे ही नहीं मतलब बड़े बाल terminal बाल का मतलब होता है बड़े और मोटे बाल वो इतने कम हो जाते हैं कि वो हमें shedding के form में दिखते नहीं है अब हमें देखना है कि इसका इलाज हमें कैसे करना है जैसा मैंने बताया महिलाओं में मुख्य कारण हो जाता है बालों की गिरने का iron की deficiency तो सबसे पहले तो हमें यह diagnose करना है कि कारण क्या है बालों के गिरने का उसके लिए हमें महिलाओं से proper history लेनी चाहिए कि यह बाल कैसे गिरना शुरू हुए क्या या किसी disease के कारण हो रहे है क्या उनको साथ में hypothyroidism है या कोई अन्य प्रकार की बीमारी जैसे PCOD वगेरा है तो हमें उसके कारण का इलाज तो करना ही है साथ में कुछ important investigation है जैसे serum ferritin है vitamin B12 level है और vitamin D यह बहुत महत्वपूर्ण है तो यदि इनकी कमी है तो हमें इसको treat करना है साथ में महिलाओं में आज भी जो FDA approved treatment है वो है सिर्फ minoxidil minoxidil exolution के form में आता है जिसे topically हमको scalp के उपर लगाना रहता है यह दो concentration में मिलता है 2% of the minoxidil महिलाओं को दिन में 2 बार लगाना चाहिए एक ओर आता है जिसे 5% के concentration में मिलता है उसे दिन में एक भी बार लगाए तो वो sufficient है minoxidil के लगाने का तरीका बहुत महत्वपूर्ण है इसे dry scalp पर लगाना चाहिए मतलब जब आपके scalp और बाल गीले नहीं हो dry scalp पर हमें 1 ml of the minoxidil affected area में लगाना चाहिए 1 ml frontal part के लिए sufficient होता है लेकिन इदी baldness या thinning बहुत जादा है और पीछे तक जाना है तो हम 2-3 ml भी काम में ले सकते हैं जब हम minoxidil लगाएं तो इस बात का बहुत important है ये ध्यान रखना कि वो minoxidil हमारे सिर के उपर नहीं आए नहीं तो unwanted hair growth हो सकती है एक और side effect होता है minoxidil का जिसे हम बोलते हैं contact dermatitis या eaching तो eaching बहुत common हो जाती है minoxidil application के साथ इसके लिए एक foam base का preparation available होता है तो minoxidil foam से eaching की समस्या reduce हो जाती है या कम हो जाती है एक और बात का ध्यान रखना है minoxidil के साथ में कि pregnant महिलाओं को इसको काम में नहीं लेना है तो ये तो FDA approved treatment है इसके साथ बहुत से दूसरे treatment available है जैसे oral minoxidil minoxidil को हम oral form में भी ले सकते है फिर low level light therapy ये minoxidil और nutritional supplement के साथ में जब हम LLT या low level laser therapy को काम में लेते हैं तो इसका mechanism ये होता है कि वो जो light की किरणे laser की किरणे जब बालों के उपर scalp के उपर गिरती है तो वो photoreceptors को stimulate करती है बालों की जड़ों में और उनसे energy produce होती है और वो बालों की growth phase को बढ़ाती है जब बालों की growth phase या energy phase बढ़ेगी तो definitely बाल लंबे होंगे और मोटे भी होंगे तो यहाँ एक important treatment है echo treatment है PRP platelet rich plasma platelets जब हम बालों के अंदर inject करते हैं scalp में inject करते हैं वो growth factors release करते हैं और वो भी बालों की जड़ों को growth के लिए stimulate करते हैं अभी recent में echo treatment आया है जिसे बोलते है exosomes या इसकी study अभी चल रही है exosomes basically messenger vesicles होते हैं जो एक cell से दुसरे cell को message ले जाते हैं तो बोते messenger तो ये जो exosomes हैं इनको जब hair follicle से separate किया जाता है ये और inject किया जाता है ये भी बालों की growth को बढ़ाते हैं तो ये तो कुछ दवाईयां हैं कुछ दवाईयां और भी काम में ली जाती हैं जैसे anti-androgens हैं spironolecton हैं US FDA approved treatment सिर्फ एक ही है और वो है minoxidil तो महिलाओं में जब हम treatment करें तो सबसे important है कारण का इलाज करना कारण में जो deficiency है vitamins की, nutrients की iron की उनका इलाज बहुत ज़रूरी है फिर lifestyle को modify करना जो stress level आज की दुनिया में आज के समय में कोविट के समय में बढ़ गया है उसे manage करने के लिए हमारी lifestyle हमें exercise करनी है और फिर minoxidil application साथ में हम PRP और low level laser therapy का उपयोग कर सकते हैं ये तो हमारे सारे medical treatment की बात हुई अब eco treatment non-surgical available है जिसे बोलते हैं scalp micropigmentation जब हमारा scalp शो बढ़ जाता है thinning start होती है तो हम चाहते हैं कि हमारा scalp नहीं दीखे तो scalp micropigmentation जिसे हम micro tattooing भी बोलते हैं इसमें छोटे-छोटे dots बनाए जाते हैं वो dots ये एहसास देते हैं या ये illusion देते हैं कि वहाँ बाल है तो scalp show reduce हो जाता है यह भी एक अच्छा treatment है और last resort आता है hair transplant तो महिलाओं में जब hair transplant किया जाता है तो उसके पहले counseling बहुत ज़्यादा जरूरी है hair transplant उन्हीं महिलाओं में किया जाना चाहिए जो well motivated हो जिनके expectation realistic हो और जो medicine लेने के लिए तैयार हो existing बालों को बचाना सबसे महत्पपुर्ण कार्य है तन्यवाद